इस वीडियो में मैंने क्लास टेंथ का एक चैप्टर है एरियाज रिलेटेड टू सर्कल, और उस चैप्टर की जो थर्ड एक्सरसाइज है ना, ये सबसे इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज मानी जाती है, बहुत क्वेश्चन आते हैं बोर्ड एग्जाम में इसका, उसके सॉल्यूशन प्रोवाइड करें। बट बिफोर सॉल्यूशन है, मैंने बात करी है कि भी जो प्लेन फिगर है ना, उनके फार्मूले को रिकैप करा है कि वो फार्मूले होते क्या हैं। फिर इसमें बेसिकली इस एक्सरसाइज में ना दो या तीन प्लेन फिगर को कंबाइन करके उनके एरिया पूछे गए हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। सो इससे पहले जो दोनों एक्सरसाइज थी वो मैंने ऑलरेडी अपलोड कर रखी है। तो सबसे पहले मैं बात करता हूं कि हमें इस एक्सरसाइज से पहले पता क्या होना चाहिए। पहली चीज पता होनी चाहिए एरिया ऑफ सेक्टर। आप सबको पता होगा सेक्टर क्या होता है। कहता है अगर ये जो शेडेड एरिया है ना, ये सेक्टर है, इसका मुझे एरिया निकालने का फार्मूला ऑलरेडी मैं कर चुका हूं। क्या था, अगर मुझे एंगल पता लग जाए तो theta divided by 360 into circle का एरिया है, तो this is area of a sector. अच्छा, सेक्टर जब भी पढ़ाते हैं तो सेगमेंट का एरिया जरूर पढ़ाते हैं। सेगमेंट क्या होता है? सेगमेंट होता है ये वाला शेडेड एरिया। तो ये तो कैसे निकलेगा आपको साफ पता लग रहा है। अगर मैं सेक्टर के एरिया में से, ये पूरा सेक्टर का एरिया है, इस एरिया में से अगर ट्रायंगल का एरिया माइनस कर देता हूं तो मेरा सेगमेंट बच जाएगा, यानी कि इसका एरिया बच जाएगा मुझे। ओके, और फार्मूला क्या है? देखिए यहां तक तो है ये सेक्टर का एरिया, देखिए लिख दीजिए। उसके बाद ट्रायंगल का एरिया माइनस किया है। सर ट्रायंगल का एरिया कैसे निकालेंगे? मैंने अगली स्लाइड में ना जितने भी मेथड है ना ट्रायंगल के एरिया की वो डिस्कस करें। चलिए वो डिस्कस करता हूं पहले, लेकिन उससे पहले आपको बताता हूं, अगर आपको लेंथ निकालनी हो, आर्क की लेंथ निकालनी हो, तो उसका फार्मूला है, इस लेंथ का फार्मूला है थीटा अपॉन 360, यानी कि ये जो आर्क है ना, ये सेंटर पे कितना एंगल सबटेंड कर रही है, उस एंगल को अगर 360 से डिवाइड कर दूं और मल्टीप्लाई कर देता हूं 2 पाई आर से, तो आर्क की लेंथ आ जाएगी। अच्छा, कई बार टीचर इसको ये बताता है थीटा बाई 180 इंटू पाई आर, बा, बात एक ही है। अगर मैं इसको कैंसिल कर देता हूं 2 और 360 को तो यही आ जाता है। आपको नहीं लगता यहां पे सर्कल का एरिया आया था, यहां पे सरकमफ्रेंस आई है, क्योंकि हम लेंथ की बात कर रहे हैं। चलिए नेक्स्ट स्लाइड में ना मैं आपको ट्रायंगल की बताता हूं। अक्सर बच्चे अटकते हैं ना, वो ट्रायंगल के एरिया में अटकते हैं। मैं बताता हूं भाई, बिल्कुल जितने भी मेथड मेरे को आते हैं ट्रायंगल के एरिया के। देखिए सबसे पहले सिंपल ट्रायंगल होती ना, अगर उसमें परपेंडिकुलर दे रखा हो और हाइट दे रखी हो, तो, बेस और परपेंडिकुलर दे रखा हो, तो एरिया ऑफ ट्रायंगल निकालने का फार्मूला है one by two base into height. सबसे पहले बच्चों को यही पढ़ाते हैं।
फिर लेवल टू पे आता है, अगर ट्रायंगल इक्विलेटरल ट्रायंगल है, तीनों साइड बराबर हैं, तो उसका फार्मूला होता है root three by four side का स्क्वायर, यानी कि साइड ए है तो मैंने ए का स्क्वायर कर दिया। अगर किसी भी आ, इनके अलावा अगर किसी ट्रायंगल में तीनों साइड दे रखी है और तीनों अलग हैं और अलग नहीं भी हैं तो भी, तो ये हीरोन्स फार्मूला था जो आपको पढ़ा होगा क्लास नाइन्थ में, यानी कि सबसे पहले एस निकालते हैं। सर एस क्या होता है? सेमी पेरीमीटर होता है, दोनों तीनों का sum divide by two. I hope ये आपको, अच्छा एक शॉर्टकट बता देता हूं, वो वाला मैंने आपको जनरली कभी इसमें इसलिए नहीं बताया कि बुक में नहीं दे रखा। एक बच्चा कह रहा है सर अगर मान लीजिए सिर्फ एंगल दे रखा है और हमें कहा जाता है कि सेगमेंट का एरिया निकालो, तो इस सेगमेंट का एरिया निकालने के लिए ये ट्रायंगल है ना, सिर्फ ट्रायंगल, इसका एरिया का कुछ हो सकता है क्या? बिल्कुल है। ये एमसीक्यू जो क्वेश्चंस है ना उसमें मैं बच्चों को कराता हूं, वो फार्मूला है, ये थीटा पता है और रेडियस अगर पता है तो वो है one by two R square sine theta. ये ट्रिग्नोमेट्री इन्वॉल्व होगी यहाँ पे, यानी कि ये 60 है तो यहाँ पे साइन 60 की वैल्यू हमें पुट करनी पड़ेगी। तो ये क्वेश्चन जनरली कराता था कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन में। I hope आपको समझ में आया होगा। चलिए एक काम करते हैं, एक्सरसाइज शुरू करते हैं। ओके, 12.3 एक्सरसाइज कर लेते हैं। चलिए पहला क्वेश्चन ले लेता हूँ। देखिए मैं एक ही चीज बता रहा हूँ आपको, पहले आप खुद ट्राई कीजिए, बड़ा इजी क्वेश्चन है। कहता है हमें शेडेड एरिया निकालना है और हमें गिवन है पी क्यू ट्वेंटी फोर है, तो पी क्यू का मतलब ये मुझे 24 दे रखा है, पी आर सेवन है, ये मुझे सेवन दे रखा है और ओ इज द सेंटर. देखिए अगर मैं रेडियस निकाल लूं तो बात बन जाए। सर कैसे निकालोगे? आपको पता होगा नाइन्थ में आपने पढ़ा था भी सेमी सर्कल में जो एंगल बनता है ना वो 90 डिग्री का बनता है, यानी कि एंगल जो P है ना, देखिए पहली चीज सबसे पहले क्या होगी कि angle P is equal to 90। Sir क्यों होगा? Angle formed in semi circle और वो 90 का होता है, तो लिख देता हूं यहाँ पे angle formed in semi circle और वो राइट एंगल बनता है। ये लॉजिक मैंने आपको, रीजनिंग आपको दी। अब तो ये राइट एंगल ट्रायंगल बन गई, तो राइट एंगल ट्रायंगल है ना जो P Q R, in triangle P Q R, सबसे पहले तो मैं पाइथागोरस लगाऊंगा और बाई पाइथागोरस थ्योरम, पाइथागोरस ने क्या कहा था? उसने कहा था भाई 90 डिग्री के सामने वाला जो हाइपोटेन्यूज साइड है ना, इसके सामने वाला, इसका स्क्वायर यानी कि क्यू आर का जो स्क्वायर है वो बराबर होगा दो रिमेनिंग साइड है ना, पी आर का स्क्वायर प्लस में पी क्यू का स्क्वायर। पी आर तो हमें पता है सेवन का स्क्वायर हो गया, पी क्यू आपको पता है ट्वेंटी फोर का स्क्वायर। देखिए आपको स्क्वायर अगर याद है ना तो बड़ा इजी हो जाता है। ये 576 है, इसको सिंप्लीफाई किया 625 आ गया, और हमें सबको पता है भाई 625 है ना, उसका स्क्वायर रूट होता है 25। तो 25 अगर देखा जाए तो ये डायामीटर आया है, और हमें तो रेडियस निकालना है। चलिए मैं आपको नेक्स्ट क्वेश्चन सोल्व करके बताता हूँ। अभी तक तो हमारा क्वेश्चन आधा हुआ है, क्वेश्चन अब शुरू होता है मेन। तो कहते हैं ये क्यू आर है 25, यहाँ से लेके और ये पूरी लेंथ 25 है। मुझे तो रेडियस चाहिए, तो रेडियस हो जाएगा 25 को 2 से डिवाइड करूंगा तो ये रेडियस मिल गया। अब क्वेश्चन आता है शेडेड एरिया का। तो शेडेड एरिया कैसे निकालेंगे? सेमी सर्कल का एरिया है ना, उसमें से ये ट्रायंगल मैं माइनस कर दूं इसका एरिया, यानी कि अगर मैं यहां पे लिख देता हूं शेडेड एरिया जो है वो बराबर हो जाएगा सेमी सर्कल एरिया, यानी कि आधा सर्कल के एरिया में से अगर मैं ट्रायंगल का एरिया माइनस कर देता हूं तो मेरा काम बन जाएगा। और आपको ट्रायंगल का एरिया का फार्मूला पता ही है, इसका फार्मूला होता है पाई आर स्क्वायर तो पूरे का होता है ना, यानी कि इसको 2 से डिवाइड कर देता हूं, सेमी सर्कल आ जाएगा। और इसका होता है one by two base into height, इसमें मैं वैल्यू पुट कर देता हूं। चलिए पुट करते हैं। सबसे पहले पाई की वैल्यू रखी वन बाई टू को, तो मैं ऐसे लिख लेता हूं, मल्टीप्लाई करा, पाई की वैल्यू रखी, आर जो है ना वो मैंने यहाँ पे ट्वेंटी फाइव बाई टू है, तो ये ट्वेंटी फाइव बाई टू को मैं दो बार लिखूंगा, ठीक है। फिर यहां से शुरू करते हैं, वन बाई टू, बेस मेरा हो जाएगा सेवन, क्योंकि नाइन्टी डिग्री है ना यहाँ पे, और सेवन इंटू ट्वेंटी फोर। इसको सिंप्लीफाई करने पे आंसर आएगा। कैसे देखिए, पहले टू वन जा और इसको ट्वेल्व से करा तो ये एटी फोर के नीचे वन आ गया, ठीक है। इसको सिंप्लीफाई करते हैं, टू वन जा इलेवन आ गया, नीचे आ गया, अगर आपने ध्यान दिया तो ट्वेंटी एट आया, राइट, और ऊपर आ गया eleven into twenty five into twenty five. देखिए eleven into twenty five into twenty five, इन तीनों नंबर को अगर मैं मल्टीप्लाई करता हूं ना तो मेरे पास आ जाता है सिक्स एट सेवन फाइव। अब मुझे एलसीएम अगर लेना पड़े तो एलसीएम ले गया आ गया तो ट्वेंटी एट एलसीएम आया, इसको मैं ट्वेंटी एट से मल्टीप्लाई करूंगा तो six eight seven five minus में एटी फोर इंटू ट्वेंटी एट, और इसको न्यूमरेटर को सिंप्लीफाई करने पर और माइनस करने पर मेरे पास आ जाता है four five two three divided by twenty eight centimetre. Sir हम डेसिमल में लिख सकते हैं क्या? डेसिमल में भी ठीक है, और अगर आप आंसर यहां तक छोड़ते हो तो भी ठीक है। तो this is the answer of our first question. I hope आपको क्लियर हुआ होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। वेल, ये भी काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। कहता है भाई एरिया ऑफ शेडेड रीजन निकालना, इसका एरिया निकालना है।
देखो ये तो साफ दिख रहा है, तुम्हें नहीं लग रहा है सेक्टर बन रहा है? यानी कि अगर मैं सेक्टर का एरिया का फार्मूला यूज करूं तो बात बन जाएगा। सर कैसे करोगे? अगर आप ध्यान से देखो, बड़े वाला सर्कल है ना, उसका सेक्टर है जिसके ऊपर मैंने रेड इंक से इसको आउटलाइन करा है। छोटे वाला जो सर्कल है ना, उसका सेक्टर है जो मैंने ब्लू इंक से आउटलाइन करा है। अगर मैं बड़े सर्कल के, यानी कि सीधी लैंग्वेज में लिख ही देता हूं यहाँ पे, इसमें शेडेड एरिया जो है उसका फार्मूला हो जाएगा, बिग सर्कल है ना, यानी कि बिग बड़े वाला बिग सर्कल का सेक्टर का एरिया, उसमें से मैं अगर स्मॉलर सर्कल वाला यानी कि छोटे वाला स्मॉल सर्कल सेक्टर एरिया अगर मैं माइनस कर देता हूं तो मेरा काम बन जाएगा। तो सर आप क्या करोगे? देखिए हमें फार्मूला तो पता है, फार्मूला ये होता है, यानी कि बड़े वाला सेक्टर है ना, उसकी रेडियस को कैपिटल आर लिख लेता हूं, वो मुझे 14 सेंटीमीटर गिवन है। छोटे वाले की रेडियस अगर आप देखो तो उसको स्मॉल are लिख लेता हूं, 7 सेंटीमीटर गिवन है। और अगर आप देखो क्वेश्चन में 30 थीटा जो है ना वो 40 डिग्री दे रखा है। पहले तो मैं फार्मूला लिख रहा हूं, देखिए आपको मैं ट्रिक बता रहा हूं। फार्मूला लिखने का देखिए आपको फायदा पहली बार बताता हूं। मैंने जब ये फार्मूला लिखा ना, इसका कैपिटल आर ले लिया और इसका सेक्टर एरिया तो यही होता है। तो अगर आप ध्यान से देखो, देखो मैं नई चीज क्या कर रहा हूं, इसमें अगर आप नोट करें तो ये चीज दोनों में कॉमन है। सर ये कॉमन आप क्यों ले रहे हो? कॉमन लेने से कैलकुलेशन इजी हो जाती है। अगर मैं यहां तक कॉमन लेता हूं तो ये आर स्क्वेयर और स्मॉल are square बचा। मुझे यहां पाई एक ही बार पुट करना पड़ा, थीटा एक ही बार पुट करना पड़ा। थीटा 40 है तो मैं यहां पे लिखूंगा four zero upon three sixty और पाई की वैल्यू ट्वेंटी टू बाई सेवन है। इस कैपिटल आर की जगह पे 14 का स्क्वायर माइनस में 7 का स्क्वायर। सर अगर हम अलग अलग करें तो गलत होगा, गलत नहीं होगा, टाइम कंज्यूमिंग हो जाएगा। सिंप्लीफाई करते हैं, जीरो से जीरो कैंसिल हुआ, फोर वन जा फोर नाइन जा, यहां से आया one by nine, twenty two by seven as it is. ये एक आइडेंटिटी होती है A square minus B square, वो आइडेंटिटी है एक बार प्लस और एक बार माइनस। इसके करने से यानी कि 14 प्लस एक बार करोगे और एक बार करोगे माइनस, प्लस किया तो 21 आया, माइनस किया तो 7 आया। तो इसको कट कर देते हैं, 7 से 7 कट करा, 3 थ्री जा थ्री सेवन जा, यानी कि 154 बाई थ्री।
सेंटीमीटर स्क्वायर ये मेरा आंसर आया है। और आपका ये आंसर आता है, इसका मतलब आपका भी आंसर बिल्कुल करेक्ट है। I hope आपको समझ में आया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। ये सबसे इजी क्वेश्चन है, जनरली बच्चे इसको नहीं पूछते हैं। चलिए बता देता हूं। हमसे पूछा गया है शेडेड रीजन निकालो, ये वाला एरिया निकालना है। मैं क्या करूंगा, स्क्वायर दे रखा है ना, बड़े यानी कि लिख देता हूं, शेडेड एरिया जो है वो हो जाएगा स्क्वायर का एरिया, पूरा तो स्क्वायर ही है। उस स्क्वायर के एरिया में से ये आधा सर्कल और ये आधा सर्कल, देखिए आधा सर्कल यहां जोड़ा, आधा यहां जोड़ा, एक सर्कल का एरिया बन जाएगा। तो मैं सर्कल का एरिया माइनस कर देता हूं। सर स्क्वायर का एरिया का फार्मूला क्या होता है? साइड इंटू साइड होता है। सर सर्कल का एरिया क्या होता है? पाई आर स्क्वायर होता है। अब यहां पे आप नोट करो, इसने लिखा है स्क्वायर की साइड 14, तो भैया 14 है। अगर मैं यहां 14 लिख रहा हूं तो रेडियस जो है ना वो 7 हो जाएगी। तो यहां से आपको एक तो रेडियस मिल गई, तो साइड तो 14 है, तो 14 इंटू फोर्टीन करूंगा और यहां पे मैं रेडियस की जगह पे 7 पुट करूंगा। इसको सिंप्लीफाई करते हैं, 14 इंटू फोर्टीन वन नाइन्टी सिक्स आता है। ये हो गया 7 से 7 कटवा, that is अगर आप इसको सिंप्लीफाई करें 22 इंटू सेवन अगर मैं लिख देता हूं तो ये बन जाएगा, अ, 154। इन दोनों को माइनस करने पर 42 centimetre square. So this is my answer. ये इजी क्वेश्चन था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। वेल क्वेश्चन 4 देखते हैं। कहता है कि भाई शेडेड एरिया निकालो। हमें दे क्या रखा है, एक जो 12 सेंटीमीटर है ना वो इक्विलेटरल ट्रायंगल है, तो ये भी 6 होगी, ये भी 6 होगी और ये भी 6 होगी। हमसे कह रहा है कि फाइंड the shaded area. सब कुछ ठीक है शेडेड एरिया में, लेकिन ये जो चीज है ना जिसके ऊपर मैंने टिक मार्क करा है, ये दो बार का आ गई। किसमें आ गई? सर्कल के एरिया में भी आई है और ट्रायंगल के एरिया में। तो शेडेड एरिया जो है ना वो हो जाएगा सर्कल का एरिया, बिल्कुल ठीक है भाई, सर्कल पूरा है। तो सर्कल के एरिया में मैं अगर ट्रायंगल का एरिया ऐड कर देता हूं, ये लीजिए ऐड कर दिया, लेकिन एक चीज माइनस करनी पड़ेगी, वो ये चीज माइनस करनी पड़ेगी, क्योंकि ये दो जगह काउंट हो गया, सर्कल के एरिया में भी आ गया और ट्रायंगल के में। तो माइनस में मुझे सेक्टर का एरिया करना पड़ेगा। सेक्टर का एरिया, सर सेक्टर का एरिया निकालोगे कैसे? इसमें एंगल तो दे नहीं रखा। देखिए एंगल निकालना बताता हूं आपको। अगर ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है तो ये 60 डिग्री है, भाई इक्विलेटरल ट्रायंगल है ना, तो इन इक्विलेटरल ट्रायंगल एंगल जो होता है, ईच एंगल होता है वो भैया थीटा जो है वो 60 डिग्री आ गया। देखिए सर्कल का एरिया हो जाएगा पाई आर स्क्वायर, ठीक है। ट्रायंगल का एरिया जो है ना वो हो जाएगा root three by four side का स्क्वायर, ये इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया होता है। सेक्टर का एरिया है ही ये, यानी कि थीटा बाई थ्री सिक्सटी और ये हो गया पाई आर स्क्वायर. चलिए सिंप्लीफाई करते हैं। अगर मैं वैल्यू पुट करता हूं तो आप नोट करना ये वाली टर्म और ये वाली टर्म है ना वो एक जैसी है, इनमें कॉमन है, तो मैं इनको एक साथ लिख लेता हूं, यानी कि पाई आर स्क्वायर और थीटा की वैल्यू अगर आप नोट करो 60 है, 60 by three sixty pi r square, इनको मैंने एक साथ लिखा और यहाँ पे ये जो टर्म है ना root three by four side square, side तो ट्वेल्व है मेरे पास, सिंप्लीफाई करते हैं, इसको कट करा तो सिक्स आया, तो देखिए pi r square one pi r square हो गया। और यहाँ पे अगर आप नोट करो, देखिए मैंने इसको लिखा नहीं ठीक से, ये पाई आर स्क्वायर था, यहाँ पे पाई आर स्क्वायर के नीचे सिक्स आ गया। इसको सिंप्लीफाई अगर करोगे ना तो सिक्स तो एलसीएम आ जाता है, तो ये हो जाएगा six pi r square minus में पाई आर स्क्वायर और नीचे सिक्स है, और यहाँ पे फोर वन जा फोर थ्री जा थर्टी सिक्स रूट थ्री आ गया। ऊपर अगर आप सिंप्लीफाई करो तो फाइव पाई आर स्क्वायर आया, तो फाइव पाई की वैल्यू अगर रखूंगा फाइव बाई सिक्स हो गया, पाई की वैल्यू ट्वेंटी टू बाई सेवन हो गया, आर की जो वैल्यू है ना वो सिक्स दे रखी है तो सिक्स को दो बार आएगा, यहाँ पे थर्टी सिक्स रूट थ्री। इसको कट करना बताता हूं आपको, देखिए एक इससे कैंसिल हो गया, राइट। और अगर आप नोट करें इसको सिंप्लीफाई करने पर मेरे पास आ जाता है six six zero upon seven minus thirty six root three. अगर आपका भी आंसर इतना आता है देन इट इज करेक्ट. आगे इसको सोल्व करने की जरूरत नहीं है, इतना सफिशिएंट है। चलिए क्वेश्चन फाइव की बात करते हैं। क्वेश्चन फाइव भी बहुत कम बच्चे पूछते हैं, इजी है। कैसे है, हमसे पूछा है कि भैया सीडेड एरिया निकालो। दोबारा सुनो क्या कहता हूं, कहता है हर कॉर्नर पे ना ये चार टुकड़े हैं, अगर मैं इनको ज्वाइन करता हूं तो एक सर्कल बनता है, राइट। तो एक सर्कल तो ये बन गया और एक सर्कल है वो अंदर बन गया। अब देखो स्क्वायर की साइड फोर गिवन है और एक सेंटीमीटर का एक दे रखा है हमें वन सेंटीमीटर रेडियस के, और जो अंदर वाला है ना वो टू सेंटीमीटर है, तो रेडियस तो वन सेंटीमीटर तो होगी।
हमसे पूछ रहा है कि ये एरिया निकालो रिमेनिंग। ये सिंपल लैंग्वेज में बात करें तो ये सीडेड एरिया निकालने के लिए बात कर रहा है। सीडेड एरिया कैसे निकालेंगे? जो कंप्लीट स्केयर है ना उसके एरिया में से एक सर्कल ये और एक इनको मिला के हो जाएगा टू सर्कल का एरिया मैं माइनस कर देता हूं। स्केयर का एरिया हो जाएगा फोर इंटू फोर और सर्कल का एरिया होता है, आपको अभी बताया था मैंने, पाई आर स्क्वायर होता है। सर आपने टू क्यों लिया है? क्योंकि एक तो बीच वाला सर्कल आ गया और एक इन पीसीज को अगर मैं ज्वाइन करता हूं तो एक कंप्लीट सर्कल बनता है। ये हो गया सिक्सटीन, पाई की वैल्यू ट्वेंटी टू बाई सेवन रखी और आर जो है वो मेरा वन दे ही रखा है। तो अगर इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, sixteen minus forty four by seven, LCM अगर मेरा आ जाता है सेवन और सेवन एलसीएम आ जाता है सिक्स सेवन जब forty two four, one one two में से फोर्टी फोर मैंने माइनस किया, sixty eight by seven centimetre square. अगर ये भी आपका आंसर है then it is correct. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करते हैं, बड़ा मजेदार क्वेश्चन है। कहता है भी हमें रेडियस गिवन है 32, यानी कि यहां से लेके और यहां तक का रेडियस 32 है, तो ये भी तो 32 होगा। और अगर आप देखो ये वाला भी रेडियस 30, यानी कि इसको ओ ले लेता हूं, तो कहता है हमें एरिया निकालना है डिजाइन का, इसका एरिया निकालना है, ये जो सेगमेंट है। देखिए इसकी शॉर्टकट भी है और लॉन्ग है। पहले मैं लॉन्ग बताता हूं। लॉन्ग क्यों बता रहा हूं? क्योंकि शॉर्टकट में एक दिक्कत आती है, बच्चे कई बार कंफ्यूज होते हैं। पहली चीज मैं बता रहा हूं कि ये पूरा एंगल जो है ना वो 120 है, ये 120 है और ये 120 है। सर क्यों है 120? देखिए एक कंप्लीट एंगल का सम 360 होता है और इसके तीन बराबर हैं। सर ये बराबर कैसे आए? बराबर हम कॉन्ग्रुएंसी से प्रूव कर सकते हैं कि ये तीनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट है तो ये एंगल तीनों बराबर होंगे। तो पहला जो मैंने चीज लिखा है ना वो लिखा है भी एंगल जो बीओसी है ना उसको मैंने 120 माना है। सर ये 120 आया कैसे? एक्चुअल में 360 को कंप्लीट एंगल को 3 से डिवाइड करने पे आया है। क्लियर? अब मैं छोटी सी कंस्ट्रक्शन कर रहा हूं। क्या कंस्ट्रक्शन है? ये जो ओ है ना इससे परपेंडिकुलर ड्रॉ कर रहा हूं मैंने बीसी पे। ये लीजिए मैंने कर दिया। वापस बताता हूं मैंने क्या करा है। मैंने एक्चुअल में एक ओडी लाइन है ना वो परपेंडिकुलर है बीसी पे, वो ड्रॉ करी है। और अगर ये परपेंडिकुलर है तो आप सबको पता होगा नाइन्थ में आपने पढ़ा था किसी कोड पे अगर परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हो तो ये दो पार्ट में डिवाइड करेगा। क्लियर? तो ये जो पॉइंट आया है ना ओडी, ये ओडी एक्चुअल में बीडी और डीसी दोनों बराबर है।
एग्री? अब देखिए ये परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया मैंने, एक नई चीज आपको बताता हूं। नई चीज क्या है, ये 120 था ना, तो ये एंगल 60 बन गया। सर 60 कैसे आया? देखिए ये दोनों कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल है। सर कैसे कॉन्ग्रुएंट है? भैया दोनों की रेडियस बराबर है, क्लियर हो गया। ये दोनों कॉमन होगी और ये मैंने अभी बताया है ट्रिपल एस से ये दोनों 60 60 हो गए। तो मैं क्यों कर रहा हूं ये कहानी, मैं क्या करना चाहता हूं, मैं एक्चुअल में बीसी जो साइड है ना वो निकालने के मूड में हूं। बीसी साइड निकल गई तो मैं क्या करूंगा, डिजाइन का ये सेगमेंट, डिजाइन का एरिया कैसे निकालूंगा, पूरे सर्कल में से अगर मैं ट्रायंगल का ये जो ट्रायंगल है ना जिसको आउटलाइन कर रहा हूं मैं, इसका एरिया माइनस कर दूंगा। और इसका एरिया कब निकलेगा इक्विलेटरल ट्रायंगल का, जब मुझे इसकी साइड पता हो। तो अब मैंने करा क्या है, मैंने अभी इसको ये करा है कि ये एंगल है ना BOD, यानी कि मैंने एंगल BOD जो है वो निकाला है 60 डिग्री, 120 का आधा करा है। मैंने लॉजिक बताया है, आप लिख दोगे तो भी चलेगा, बाई कॉन्ग्रुएंसी हो जाता है, शो करना यहां जरूरी होता नहीं है। फिर आपका आ जाता है ट्रायंगल ले लेते हैं। ट्रायंगल का नाम है, ये वाले ट्रायंगल है जिसमें ग्रीन इंक से कर रहा हूं, इस ट्रायंगल का नाम है BOD, ठीक है। इस ट्रायंगल को लिख देता हूं मैं, इन ट्रायंगल BOD अगर मैं साइन 60 डिग्री रखूं तो आपको याद है पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, तो perpendicular upon hypotenuse, perpendicular angle के सामने वाली साइड होती है यानी कि BD हो गया, हाइपोटेन्यूज 90 के सामने होती है यानी कि OB हो गया। तो अगर आप नोट करें BD तो मुझे दे ही नहीं रखा और OD जो है वो, आ, OB जो है वो रेडियस है यानी कि रेडियस तो दे रखा है 32 है। और आपने नोट करा ये साइन 60 होता है रूट थ्री बाई टू और is equal to B D और यहां पे आ गया 32। इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दें तो टू बी डी जो है ना वो बराबर आ गया थर्टी टू रूट थ्री। तो मुझे एक्चुअल में टू बी डी ही चाहिए, एक्चुअली बी सी चाहिए था ना, मेरा जो काम था ना बी सी वो टू बी डी के बराबर है और मुझे बी सी मिल गया यानी कि thirty two root three centimetre. Sir ऐसे कैसे डबल होता है? देखिए आपको याद दिलाता हूं, अगर वापिस से याद दिला रहा हूं, एक कोड है इस पे परपेंडिकुलर ड्रॉ करा तो परपेंडिकुलर इसको दो पार्ट में डिवाइड करेगा। तो ये मुझे साइड मिल गई इक्विलेटरल ट्रायंगल की, ठीक है, यानी कि इन ट्रायंगल ए बी सी, ये जो ट्रायंगल है ना इसमें साइड जो मुझे मिल गई बी सी और सारी साइड बराबर है, वो मिल गई थर्टी टू रूट थ्री।
सर अब क्या करोगे, अब मुझे ये जो डिजाइन का एरिया है ना ये निकालना आसान हो जाएगा, यानी कि डिजाइन का जो एरिया है ना वो हो जाएगा सर्कल का एरिया, पूरा सर्कल जो है ना उसके एरिया में से अगर मैं इक्विलेटरल का ट्रायंगल का एरिया माइनस कर दूंगा तो मुझे आंसर आ जाएगा, यानी कि इक्विलेटरल ट्रायंगल एरिया। सर्कल का एरिया हमें पता ही है पाई आर स्क्वायर होता है, और इक्विलेटरल ट्रायंगल का अगर आप भूल गए हो तो याद दिलाता हूँ रूट थ्री फोर और यहाँ पे साइड का स्क्वायर होता था। मेरा काम बचा है सिर्फ वैल्यू सब्स्टिट्यूट करना, करते हैं। पाई की वैल्यू 22 बाई सेवन, आर कितना है, देखिए रेडियस 32 इसने दे रखी है तो यहाँ पे 32 मल्टीप्लाई बाई 32 आ गया, फिर रूट थ्री बाई फोर, ओके अब साइड क्या है 32 रूट थ्री, इसका स्क्वायर कर देंगे तो 32 रूट थ्री का स्क्वायर करेंगे तो इसको मैं दो बार लिख देता हूं, ये लिख के मैंने दो बार लिख दिया। इसको सिंप्लीफाई किया, यानी किसको करेंगे, अगर आपने नोट करा 32 इंटू थर्टी टू वन जीरो फोर होता है, 104 को 22 बाई सेवन से करूंगा तो सीधा ही लिख देता हूं, देखो ये आता है two two five two eight upon seven, ठीक है। इसको सिंप्लीफाई करते हैं, फोर वन जा फोर एट जा, ये root three into root three three हो जाता है। इस पूरे को मल्टीप्लाई करने पे आता है सेवन सिक्स एट और रूट थ्री। अगर आपका आंसर इतना छोड़ देते हो बिल्कुल सही आंसर होगा, करेक्ट होगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। क्लियर? अब बात करते हैं सर आप शॉर्टकट की क्या बात कर रहे थे। देखिए एक शॉर्टकट भी बताता हूं, ये जनरली हम, अ, एमसीक्यू में बताते हैं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में। शॉर्टकट ये होता है कि अगर ये एंगल 120 है तो ये जो डिजाइन है ना, इस डिजाइन का एरिया निकालने का एक शॉर्टकट है, ट्रायंगल का एरिया निकालने का, कि जो सेक्टर है ना उस सेक्टर में से ट्रायंगल का होता है one by two R square sine theta. यहां पे साइन 120 आएगा ना तो एक्चुअल में साइन 120 की वैल्यू साइन 60 होता है, ये आप 11th standard में जाके पढ़ोगे। लेकिन क्योंकि ये बच्चे पूछते हैं कि सर 120 60 कैसे हुआ, इस फार्मूले को सिर्फ और सिर्फ हम एमसीक्यू क्वेश्चन आते हैं तब बच्चों को कहते हैं कि भाई सेक्टर का एरिया निकाला, और ये जो फार्मूला है ना ये मैंने बताया, ये एक्चुअल में ट्रायंगल का एरिया का फार्मूला है। तो एक सेगमेंट आ जाएगा और एक सेगमेंट आ जाएगा तो तीन से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो थ्री सेगमेंट आ जाएंगे, और तीन ही तो डिजाइन है। लेकिन ये फार्मूला मैं अभी इसको इसलिए नहीं पता, बता पा रहा क्योंकि साइन 120 साइन 60 है, ये मुझे आपको समझाना पड़ेगा। So this is the method, I hope ये आपको समझ में आया होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स के बाद सेवन्थ की बात कर लेते हैं, और ये रहा क्वेश्चन सेवन्थ आपके पास।
अच्छा क्वेश्चन है, कहता है कि भैया इस, ये इजी क्वेश्चन है, एक स्क्वायर दे रखा है, 14 साइड दे रखी है, ये तो बहुत इजी है भैया। कहता है कि भैया एक, वो भी इसने ये भी दे रखा है कि ये सेवन सेवन सेंटीमीटर रेडियस है। हमसे कह रहा है सीडेड एरिया निकालो, ये वाला एरिया निकालो। तो ये तो कई बच्चे मुझसे पूछते भी नहीं है कि सर ये तो हम खुद कर लेंगे। सीडेड एरिया बराबर हो जाएगा स्क्वायर का एरिया, यानी कि जो स्क्वायर है उसका एरिया माइनस में, देखिए वन टू थ्री फोर ये चार क्वाड्रेंट हैं, इन चारों क्वाड्रेंट को अगर मैं ज्वाइन करता हूं तो एक सर्कल बनता है, तो यहां पे एक सर्कल का एरिया आ जाएगा। तो स्क्वायर का एरिया आपको पता ही है, उसका फार्मूला होता है साइड इंटू साइड, और सर्कल का फार्मूला होता है पाई आर स्क्वायर. साइड मेरी कितनी है, देखिए यहाँ पे मैं लिख देता हूं इंक चेंज करके, साइड है स्क्वायर की दे रखी है 14, राइट, और रेडियस है ना वो 7 है। सर 7 कहां से आ गई, देखो साफ लिखा हुआ है हाफ है, तो 14 इंटू फोर्टीन ये हो गया 22 बाई सेवन पाई, यहाँ पे सेवन इंटू सेवन करा। अगर मैं इसको कट कर देता हूं तो कट करने पर 14 14 96 माइनस में 154, और ये आ जा, अगर आपका आंसर भी 42 सेंटीमीटर स्क्वायर आता है, so this is right answer. I hope आपको क्लियर हुआ होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, क्वेश्चन 8। ये बहुत सारा बच्चे पूछते हैं मुझसे, कहते हैं सर ये आंसर बता दो, बाकी हम कर लेंगे। देखिए रेसिंग ट्रैक है और साफ साफ दे रखा है। इसमें अगर आप नोट करो ना, पहली चीज यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन कर देता हूं, सेकंड वाला यहाँ पे कर देता हूं मैं। कहता है कि भैया इनर जो ट्रैक है ना, उसकी इनर एज जो है ना, उसकी लेंथ निकालो। ये अगर मैं यहां से शुरू करूं ना, तो यहां से लेके यहां तक, और फिर ये कारो है, ये इनर एज है। पहले तो ये बताते हैं कि ये दे क्या रखा है। कहता है भाई इनर एज की 1606 मीटर है। ये अगर मैं इस तरह से इसको बना लूं, ये ड्रॉ करो लूं, ये सर आप ऐसा क्यों कर रहे हो, सर्कुलर पार्ट थोड़ा सा अलग कर रहा हूं, तो आप नोट करना, ये लेंथ दे रखी है मुझे 106 मीटर, ठीक है, और ये वाली भी दे रखी है मुझे 106 मीटर, करेक्ट। अगर आप नोट करो तो 106 के बाद ये कह रहा है कि 10 मीटर वाइड इसकी रेसिंग ट्रैक है। हमें तो 10 मीटर वाइड है, लेकिन इसने यहां तक के डायमीटर है ना वो 60 दे रखा है, तो रेडियस 30 हो जाएगी। यानी कि जो इनर रेडियस है ना, यहां पे लिख दूं मैं, इनर रेडियस जो है वो छोटे आर से लिख लूं मैं, तो वो मुझे 30 दे रखी है, 30 मीटर।
अब मुझे पूछा गया है कि इनर एज निकालो, यानी कि एक आदमी यहाँ से शुरू हुआ, ये वाली लेंथ, ठीक है, एल जिसको बोलता हूँ मैं, और ये वाली लेंथ एल, और अगर आप नोट करो ये वाला आधा सेमी सर्कल और ये वाला आधा सेमी सर्कल जिसके ऊपर मैंने रेड से आउटलाइन करा है ना, इसकी लेंथ निकालनी है। तो इनर एज जो है ना, इनर एज की जो लेंथ है वो मेरे लिए बहुत ईजी होगी। देखिए कैसे भाई, दो तो एल ये वाली एल होगी, इसको मैंने रेडियस माना, एक एल ये होगी, ठीक है, दूसरी एल ये होगी, ये लीजिए भैया दूसरी एल। और अगर आप नोट करो आधा सर्कल ये और आधा सर्कल ये, तो यार ये तो सरकमफ्रेंस नहीं बन गई। और यहाँ पे टू पाई are लिख दिया। सर टू पाई are कैसे बना? आधा और आधा सर्कल, आधा सर्कल मैं यहाँ से लूँगा, आधा सर्कल मैं यहाँ से लूँगा, तो एक पूरा सर्कल बन गया। और सर्कल की जो बाउंड्री की लेंथ है ना, वो सरकमफ्रेंस होती है। इसमें वैल्यू पुट करते हैं। एल तो मेरा दे रखा है यानी कि 106, तो 106 तो दो बार आ गया, ठीक है। और यहाँ पे 2 पाई की वैल्यू 22 बाई सेवन, रेडियस दे रखी है 30, तो ये लीजिए भैया 30 आ गया। तो ये अगर आप देखो तो 212, ठीक है, 212 आ गया। 212 के बाद जो मेरा आंसर इसमें आया ना, 7 से कट नहीं हो रहा, कोई दिक्कत नहीं, आप कट नहीं हो रहा तो एज it is लिख दीजिए, यानी कि ये हो जाएगा प्लस में one three two zero upon seven. अगर मैं एलसीएम ले लेता हूं तो एलसीएम लेके बताता हूं कितना आता है। सेवन से मल्टीप्लाई सेवन टू जा फोर्टीन, वन सेवन वन जा सेवन टू जा वन फोर एट फोर में वन थ्री टू जीरो और डिवाइडेड बाई सेवन करा तो आंसर आ गया two eight zero four upon seven. इतना लेंथ है, ये एरिया नहीं है। This is answer of the first part. कई बच्चे कहते सर सेकंड भी तो बता दो। लो भैया सेकंड बताते हैं। हमसे कह रहे एरिया निकालो, देखो ट्रैक का एरिया निकालना है, ये तो और भी इजी है भैया। ट्रैक का एरिया बताता हूं कैसे। ट्रैक में अगर आप नोट करो ये तो एक रेक्टेंगल है, पहली रेक्टेंगल है, ठीक है, दूसरी रेक्टेंगल ये है, ये लो रेक्टेंगल दो, तो दो रेक्टेंगल है ना। रेक्टेंगल का यानी कि टू रेक्टेंगल होगी, बिल्कुल ठीक है। ये लीजिए टू रेक्टेंगल का एरिया बराबर रेक्टेंगल है प्लस में देखिए उसके बाद हमसे पूछ रहे ये वाला एरिया ब्लू कलर वाला, अगर आप नोट करो ये वाला एक आधा एरिया, ठीक है, और आधा एरिया मैं दूसरे इंक से समझाता हूं, आधा एरिया इधर वाला इधर ड्रॉ कर दूं मैं, तो आप देखो ये रिंग नहीं बन गई क्या, यानी कि एक रिंग का एरिया हो गया।
सर रिंग कैसे बनी? देखिए आधा यहाँ से लिया मैंने, आधा यहाँ से। अब मैं रिंग एरिया निकालने का है कि इनर रेडियस तो छोटा आर है, कैपिटल ले लेता हूँ बड़ा रेडियस, तो कैपिटल क्या हो जाएगी थर्टी में अगर मैं टेन जोड़ दूँ, देखिए छोटा आर थर्टी है, ठीक है, लेकिन जो कैपिटल आर है वो थर्टी में टेन जोड़ने पर, सर टेन क्यों जोड़ा, क्योंकि दे रखी है विड्थ, ये फोर्टी बन जाएगी, मीटर है भैया, सेंटीमीटर नहीं है, ये मैंने मीटर लिखना पड़ेगा, राइट। तो मुझे तो रिंग एरिया, रिंग एरिया का मतलब है आउटर सर्कल में से इनर सर्कल, आउटर सर्कल का एरिया पाई आर स्क्वायर होता है, इनर का ये होता है स्मॉल पाई आर स्क्वायर. चलिए वैल्यू पुट करते हैं। रेक्टेंगल का area length into breadth two से मल्टीप्लाई कर दिया, दो रेक्टेंगल है ना, अब इसका रिंग का एरिया क्या होता है, आउटर सर्कल हो गया pi r square, inner circle हो गया स्मॉल are square. अब मैं कॉमन, इन दोनों में कॉमन ले लेता हूं, इजी बन जाएगा मेरे लिए। अगर मैं पाई कॉमन ले लेता हूं तो आर स्क्वायर माइनस में आर स्क्वायर बना, ठीक है, और ये टू एल बी है, एल और बी की वैल्यू, एल तो मेरा वन जीरो सिक्स है और बी मेरा यहाँ पे टेन है, तो इसको सिंप्लीफाई किया तो two one two double zero आया। इसमें वैल्यू पुट करता हूँ, पाई की वैल्यू ट्वेंटी टू बाई सेवन, देखिए इसमें कैपिटल आर तो फोर्टी है, तो फोर जीरो फोर्टी का स्क्वायर और थर्टी का स्क्वायर, इनको सिंप्लीफाई करने पर, यानी कि ये जो सेकंड वाला पार्ट है ये एक आइडेंटिटी बनती है, एक बार प्लस कर दो एक बार माइनस, यानी कि ए प्लस बी और ए माइनस बी, आइडेंटिटी से भी कर सकते हो और बिना आइडेंटिटी के भी कर सकते हो। तो इसको सिंप्लीफाई किया तो ट्वेंटी टू बाई सेवन, एक बार प्लस किया तो सेवेंटी और माइनस किया तो टेन, इस सेवन से तो कट रहा है, दूसरी इंक से करता हूं कटने वाली चीजें, सेवन वन जा सेवन, यानी कि ये आया टू वन टू जीरो, ठीक है, प्लस में ट्वेंटी टू हंड्रेड। अगर आपका answer four three two zero centimetre, sorry metre square आ रहा है, then it is correct answer. ये मेरा आंसर हो गया area of the track. Clear. चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन्थ की बात कर लेते हैं। क्वेश्चन नाइन्थ क्या कह रहा है, और ये भी क्वाइट इजी कहता है कि भाई ये तो और भी इजी है। ये कहता है कि भाई इस फिगर में दो डायमीटर है, ठीक है, डायमीटर दे रखा है, परपेंडिकुलर टू ईच अदर है, ये दोनों परपेंडिकुलर भी दे रखे हैं। कहता है भाई OD is the diameter of smaller circle if O A seven, ये अगर सेवन है तो भैया ये सारे सेवन होंगे, ठीक है। और अगर इसकी रेडियस देखो तो ये भैया रेडियस जो है ना छोटे वाले की, इसको मैं एम ले लेता हूं, ये एक्चुअल में डीएम जो है ना वो एक्चुअल में सेवन बाई टू आ जाएगी। क्यों आ जाएगी seven by two, three point लिखो फाइव लिखो ऐसे, ये मेरा आ गया सेंटी सेंटीमीटर। करना क्या है, सीडेड रीजन का निकालना है, ये सर्कल निकालना है और ये दोनों। देखिए मैं करूंगा, ये औरों से इजी क्यों है, सीडेड रीजन जो है ना, सीडेड एरिया, एक तो सर्कल है, ये वाला सर्कल, यहाँ लिखता हूँ सर्कल का एरिया, मेंशन करना पड़ेगा कौन सा सर्कल ले रहे हो भैया। सर्कल का एरिया हैविंग डायमीटर ओडी, जिसका डायामीटर है ना, डायामीटर जो है वो ओडी है, राइट। फिर मैं क्या रहूँगा प्लस में, अब देखिए अगर मैं सेमी सर्कल में से, ये सेमी सर्कल है भैया ये वाला जिसके ऊपर मैंने अभी आउटलाइन करा है, इसमें से अगर मैं ट्रायंगल का एरिया माइनस कर देता हूँ तो वो दोनों सेगमेंट बन जाएँगे, ये ट्रायंगल। तो इसको मैं क्या करने वाला हूँ, यानी कि सेमी सर्कल का एरिया, सेमी सर्कल का एरिया में से मैं माइनस करने वाला हूँ ट्रायंगल का एरिया। अगर इसको माइनस कर देता हूं तो वो वाला भी शेडेड आ जाएगा। सिंप्लीफाई करते हैं, चलिए। सर्कल का एरिया पाई आर स्क्वायर होता है, तो पाई आर में लिख देता हूं आर स्क्वायर जो है ना यहाँ पे seven by two, seven by two, seven by two आया, ठीक है। और इसको भी मैं पाई की भी वैल्यू रख लेता हूं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें करता हूं। प्लस में यहां देखते हैं सेमी सर्कल, इसकी रेडियस जो है ना कैपिटल, वो भैया रेडियस सेवन है, ये तो छोटी रेडियस थी डीएम तो, ठीक है। तो सेमी सर्कल यानी कि वन बाई टू लगा दिया और पाई आर स्क्वायर होता है कैपिटल आर ले लिया। ट्रायंगल का एरिया होता है half base into height. Sir कैसे लोगे हाफ बेस? इस ट्रायंगल में देखो बेस तो भैया दे रखा है, यानी कि बेस यहाँ पे 14 है डायमीटर, हाइट यहाँ रेडियस, ये 90 डिग्री है इसलिए मैं हाइट की बात कर रहा हूँ, रेडियस यहाँ पे 7 है। तो मैं ये वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर देता हूँ, 22 बाई सेवन, ठीक है, यहाँ पे seven by two, seven by two correct है। फिर इसको देखते हैं वन बाई टू, पाई की value twenty two by seven, R capital कितना है सेवन है भैया, तो ये सेवन इंटू सेवन माइनस में बेस, बेस मेरा यहाँ पे 14 है और रीड हाइट सेवन है। इसको सिंप्लीफाई करके लिखते हैं, ये सेवन से सेवन कटा, टू वन जा टू इलेवन जा, सेवेंटी सेवन बाई टू आया, ठीक है। ये सेवन से सेवन कटा, टू वन जा टू इलेवन जा, यहाँ से सेवेंटी सेवन आया। और यहाँ देखो टू वन जा टू सेवन जा, यहाँ से फोर्टी नाइन आया। अरे ये तो काफी इजी निकल गया। तो हम करेंगे क्या, अगर सेवेंटी सेवन को टू से डिवाइड कर दूं इसको, ये बन जाता है थर्टी एट पॉइंट फाइव, और इन दोनों को अगर मैं सब्ट्रैक्ट कर देता हूं तो ट्वेंटी एट बनता है। इन दोनों को ऐड करने पे 66.5 सेंटीमीटर स्क्वायर। अगर आपका आंसर भी ये आता है देन इट इज करेक्ट. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। चलिए टेंथ क्वेश्चन करते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और एक दो बार तो एग्जाम में आया हुआ है, बोर्ड एग्जाम में। क्या क्वेश्चन क्या है, इक्विलेटरल ट्रायंगल है ए बी सी और एरिया गिवन है। देखिए पहली चीज अगर आपको इसको दे रखा है, वो दे रखा है भाई एरिया ऑफ ए ट्रायंगल है ना, वो हमें दे रखा है one seven three two zero point five.
कहते हैं with each vertex of a triangle as a centre a radius is half of the length. हमें लेंथ तो दे ही नहीं रखी, लेंथ तो निकालनी पड़ेगी। और कहता है भाई side of a triangle find the area, हमें इसका एरिया निकालना है, शेडेड एरिया। तो करेंगे कैसे? देखिए शेडेड एरिया तो बड़ा आसान है निकालना, मैं आपको, आपको भी लग रहा है शेडेड एरिया तो आप भी कहो, खुद कहोगे। कैसे कहोगे कि भैया पूरी ट्रायंगल में से ना, ये जो ट्रायंगल है इस ट्रायंगल में से अगर मैं ये तीन सेक्टर माइनस कर दूं, यानी कि इसका एरिया क्या निकल आएगा, ट्रायंगल, आ, जो है उसका एरिया में से अगर मैं माइनस कर दूं सेक्टर, तीन सेक्टर है तो तीन सेक्टर का एरिया, तो बात बन जाएगी। लेकिन इसमें एक ही दिक्कत आ रही है कि हमारे पास साइड नहीं है, ये साइड नहीं है और ना ही रेडियस है। तो जो दीवन गिवन है ना वो एरिया गिवन है, और इक्विलेटरल ट्रायंगल का फार्मूला होता है root three by four side का स्क्वायर, यानी कि ए स्क्वायर होता है अगर साइड तो ए है, ये बराबर है one seven three two zero point five के। मुझे ए स्क्वायर निकालना है ना, तो ये हो जाएगा one seven three two zero point five और नीचे ट्रांसपोज रूट थ्री हो जाएगा और ऊपर आ जाएगा फोर। देखिए रूट थ्री की वैल्यू दे रखी है, अक्सर बच्चे पूछते हैं सर हमें याद करनी पड़ेगी, क्वेश्चन में ये दे रखी होती है नाइन्टी परसेंट। हमें दो चीज़ दे रखी है ना, पाई दे रखा है और ये दे रखा है। तो ये जो रूट थ्री आया है ना, इसका मैं वन पॉइंट सेवन थ्री रखने वाला हूं। तो सबसे पहले तो इसका मैं क्या करने वाला हूं, one seven three two zero point five आया ना, इसका मैं डेसिमल अगर हटा दूं, सर डेसिमल क्यों हटा रहे हो, देखिए मैं आपको बताता हूं, ये पॉइंट फाइव था ना, तो ये मैं अगर फाइव लिख दूं तो नीचे टेन आएगा, ठीक है। और रूट थ्री जो है ना वो ये है, इसका अगर डेसिमल हट जाए यानी कि one point seven three two zero five है, ये रूट थ्री की आ गया, फोर ऊपर आ गया, यहाँ पे मैंने फोर नीचे लिख दिया। देखिए मैं बात कर रहा था अगर ये डेसिमल हट जाए तो ये लीजिए मैंने डेसिमल हटा दिया, इस डेसिमल के हटने से मुझे चार जीरो ऊपर लगानी है। सर चार जीरो क्यों लगाई, पांच लगेंगी, बिल्कुल देखिए पांच लगेंगी क्योंकि डेसिमल के बाद पांच डिजिट थे। कट करते हैं, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो गया, ये पूरा सेम है तो स्ट्राइक ऑफ हो जाएगा। मेरे पास सिर्फ यहां पे बचा फोर्टी थाउजेंड, ये ए स्क्वायर है और ए अगर आप एग्री कर रहोगे फोर्टी थाउजेंड तो भैया स्क्वायर रूट होता है टू हंड्रेड का। मजेदार है ये तो बात, साइड मिल गई मुझे। अगर ये साइड मिल गई तो रेडियस जो है ना वो एक्चुअल में हाफ है इस साइड का, यानी कि रेडियस कितना हो जाएगा, टू हंड्रेड को टू से डिवाइड करूंगा, हंड्रेड सेंटीमीटर मुझे रेडियस मिल गई। यही तो दो चीज लैक कर रही थी, अब मुझे ये दोनों मिल गई तो मैं इसमें शेडेड एरिया निकाल लूंगा।
कैसे निकालने वाला हूं? इस ट्रायंगल के एरिया में से अगर मैं ये तीन सेक्टर माइनस कर दूं, सर एंगल भैया इक्विलेटरल ट्रायंगल है तो एंगल तो 60 डिग्री ही होता है। तो देखिए ट्रायंगल का एरिया तो दे रखा है ये वाला, इसको निकालने की जरूरत नहीं है, one seven three two zero point में फाइव। और सेक्टर का एरिया निकाल लेते हैं। सेक्टर का एरिया होता है theta by three sixty. Sir theta कैसे निकाला भैया? इक्विलेटरल ट्रायंगल में ईच एंगल है ना वो 60 होता है, तो ये हो जाएगा 60 divided by 360, pi r square है ना, पाई की वैल्यू मैं लूंगा 3.14। सर अगर हम 22 बाई 7 लेंगे तो गड़बड़ हो जाएगा, बिल्कुल चांसेस हैं आंसर मैच ना करें, क्योंकि दे रखा है, नहीं दे रखा तो 22 बाई 7 लेते हैं। आर स्क्वायर है, रेडियस मैंने 100 है, ये लीजिए 100 से दो बार मल्टीप्लाई करूंगा। सिंप्लीफाई करते हैं। देखिए अगर मैं ये डेसिमल हटा देता हूं, लीजिए मैंने हटा दिया, इस 3.14 का डेसिमल हटा तो नीचे 100 आएगा, दो डिजिट है ना इसलिए, और ये 100 जो आया है इससे मैंने कैंसिल कर दिया। ये देखिए 60 से करा 61 जा 66 जा, अगर आप नोट करो तो ये 6 आया, फिर 3 1 जा और 3 2 जा ये 2 आया, फिर 2 1 जा और 2 1 जा ये टू वन फिफ्टी सेवन, यानी कि यहां से one five seven double zero आया। और ये वाली टर्म एज it is लिखी जाएगी one seven three two zero point five. इन दोनों को अगर मैं सब्ट्रैक्ट कर देता हूं तो जो शेडेड एरिया सीधा वही लिख देता हूं one six two zero point five centimetre square, ये शेडेड एरिया हो गया जो हमसे पूछा गया था। मेरा मानना आपको ये समझ में आया होगा। लीजिए this is answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ प्रोसीड करते हैं। वेल क्वाइट इजी, बच्चे अक्सर कम पूछते हैं। कहता है कि भाई एक हैंडकरचीफ में 9 सर्कुलर रिंग है और एक सर्कल है, इसकी रेडियस है ना मुझे 7 गिवन है, एक की रेडियस 7 है, ठीक है। और कहता है area of remaining portion of hand, remaining portion का मतलब है ये वाला एरिया निकालना इन रिंग को हटा के। तो ये जो रिमेनिंग एरिया है ना, ये तो आप भी कहोगे सर बड़ा इजीली निकल आएगा। कैसे? रिमेनिंग एरिया का फार्मूला कैसे आएगा कि कंप्लीट स्क्वायर के एरिया में से, अगर मैं इस स्क्वायर के एरिया में से लिख देता हूं 9 रिंग का एरिया माइनस करूंगा, स्क्वायर एरिया में से, ये रिंग तो सर्कल ही तो है, 9 सर्कल है ना, उनका एरिया अगर मैं माइनस कर दूं तो बात बन जाएगी। लेकिन मेरे पास एक्चुअल में रेडियस गिवन है सर्कल की, तो भैया रेडियस दे रखी है वो तो काम आ जाएगी, लेकिन साइड नहीं दे रखी। तो ये अगर मुझे 7 दे रखी है तो देखिए डायमीटर 14 हो जाएगा।
एक रिंग का डायामीटर 14 है तो अगर आप देखो तीन रिंग है ना या तीन सर्कल है, वो बिल्कुल एडजॉइनिंग है, तो 14 यानी कि यहाँ पे जो साइड हो जाएगी ना वो 14 इंटू थ्री होके 42 सेंटीमीटर होगी। सर ये कैसे आया भैया? एक डायामीटर यहाँ का आर था ना, तो यहाँ का डायामीटर 14 हो गया, और आप एग्री कर रहे हो अगर ये तीन रिंग एडजॉइनिंग है तो 14 थ्री जा करा मैंने और वो 42 आ गया। चलिए बड़ा इजी हो गया। स्क्वायर का एरिया सबको पता है साइड इंटू साइड होता है, सर्कल का एरिया पाई आर स्क्वायर होता है। देखिए अब मैं इसमें साइड 42 है तो 42 इंटू फोर्टी टू करूंगा, और सर्कल का मैं अब आप क्वेश्चन है कई बार बच्चे पूछते हैं सर इसमें पाई क्या लें, अगर पाई मुझे दे नहीं रखा है तो भैया मैं 22 बाई सेवन लूंगा, और रेडियस यहाँ पे 7 है तो ये 7 हो गया। और देखिए बड़ा इजीली कट हो रहा है, कैसे, अगर इस 7 से 7 कट कर देता हूँ, 42 इंटू फोर्टी टू होता है 1764, और इन तीनों नंबर को अगर मल्टीप्लाई करता हूं तो ये आता है 1386। दोनों को सब्ट्रैक्ट करने पर 378 आपका आंसर आता है, तो बिल्कुल करेक्ट है। आगे चलते हैं, चलिए क्वेश्चन ट्वेल्थ की बात कर लेते हैं। Well quite easy question, interesting ये है, मैं इसको अक्सर एग्जाम में देता हूं। क्वेश्चन है कि भैया क्वाड्रेंट, क्वाड्रेंट अगर आप भूल गए हो तो बता देता हूं, एक सर्कल के वन फोर्थ पार्ट को क्वाड्रेंट कहते हैं। तो कहता है क्वाड्रेंट का एरिया निकालो फर्स्ट पार्ट पे। तो क्वाड्रेंट का एरिया अगर आप नोट करो तो सिंपल सी बात है इस क्वाड्रेंट के एरिया में से कि भैया वो तो वन सर्कल का वन फोर्थ होता है, तो पाई आर स्क्वायर का वन फोर्थ करना है मुझे। सर रेडियस कितनी होगी? देखिए रेडियस तो 3.5 दे रखी है, यानी कि ये 3.5 रेडियस गिवन है। तो चलिए पहले इसी को सोल्व करते हैं। वन बाई फोर पाई मुझे नहीं दे रखा है, ट्वेंटी टू बाई सेवन ही लूंगा। रेडियस 7.5 लिखूं या सेवन बाई टू लिखूं एक ही बात है। सर आपने ऐसा क्यों किया? क्योंकि ये 7 इजीली कट हो रहा था इसलिए मैंने लिया। सिंप्लीफाई करते हैं, ये 7 से एक 7 कट कर दिया, ये 2 से ये 11 आ गया। ओके, ये सिंप्लीफाई करने पे आ गया 77 और नीचे आ जाता है 8। अगर आपका 77 बाई एट है आंसर है, बिल्कुल ठीक है। चलिए सेकंड पार्ट की बात करते हैं। शेडेड पोर्शन है ये वाला, इस शेडेड पोर्शन में निकालने के लिए क्या करूंगा, क्वाड्रेंट में से ट्रायंगल का एरिया माइनस कर दूंगा, यानी कि ये क्या हो जाएगा शेडेड पोर्शन। यहां पे लिखूंगा मैं कि भैया सबसे पहले क्वाड्रेंट का एरिया और उस एरिया में से मैं माइनस करने वाला हूँ ट्रायंगल का एरिया। लीजिए ट्रायंगल का एरिया लिख दिया। क्वाड्रेंट का एरिया तो भैया मैंने अभी निकाला है, ये रहा सेवेंटी सेवन बाई एट, और ट्रायंगल का एरिया होता है हाफ बेस इंटू हाइट। आप नोट करना ये हमारी हाइट है, यहाँ से यहाँ तक टू दे रखी है, और ये हमारा बेस है थ्री पॉइंट फाइव। तो इसमें सेवेंटी सेवन बाई एट और बेस की जगह पे मैं लिखूंगा थ्री पॉइंट फाइव, हाइट की जगह पे टू, और अगर मैं इसको कट करता हूँ टू से टू कैंसिल हो गया, seventy seven by eight minus three point five, ये थ्री पॉइंट फाइव को सेवन बाई टू लिख सकता हूँ। एक ही बात है। एलसीएम अगर आप देखो एट आया, एलसीएम अगर एट आया तो इसको फोर से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो सेवेंटी सेवन माइनस ट्वेंटी एट नीचे एट आ गया। सेवेंटी सेवन में से ट्वेंटी एट माइनस करोगे forty nine by eight centimetre square. अगर आपका आंसर ये आता है देन इट इज करेक्ट, बिल्कुल सही आंसर है। चलिए क्वेश्चन थर्टीन की बात करते हैं। वेल, ये अक्सर बच्चे नहीं पूछते हैं, इजी क्वेश्चन है, लीजिए बताता हूं कैसे इजी कह रहा हूं। कहता है कि भाई एक स्क्वायर इंस्क्राइब्ड किया गया क्वाड्रेंट के अंदर, ओ ए ट्वेंटी है, ये ट्वेंटी है, तो भैया स्क्वायर की तो सारी साइड बराबर होती हैं, ये लो जो ट्वेंटी हो गया। कहते हैं सीडेड एरिया नहीं है। अब देखो सीडेड एरिया तो साफ दिख रहा है, कैसे? अगर मुझे सीडेड एरिया निकालना है तो मैं क्या करूंगा, क्वाड्रेंट के एरिया में से, यानी कि क्वाड्रेंट का मतलब है कि पूरा बड़ा ये है ना एक सर्कल का वन फोर्थ, इसमें से अगर मैं स्क्वायर माइनस कर दूं, यानी कि लिख दूं कि क्वाड्रेंट का एरिया और माइनस में स्क्वायर का एरिया, लेकिन लफड़ा ये आ रहा है कि यार क्वाड्रेंट का मुझे रेडियस ही नहीं पता, तो रेडियस अगर आप एग्री कर रहे हो, ये अगर मुझे मिल जाए ओबी तो बात बन जाए। सर ओबी रेडियस है और ओबी एक हाइपोटेन्यूज का भी काम करता है और ये हमें दोनों साइड दे रखी है, तो ये एक्चुअल में रेडियस होगी। तो मैं क्या करने वाला हूं, इन ट्रायंगल ओ ए बी, इस ट्रायंगल में ना बाई पाइथागोरस थ्योरम, पाइथागोरस ने कहा था कि भैया 90 डिग्री के सामने वाली साइड हाइपोटेन्यूज होती है, ये 90 डिग्री के सामने वाली है, इसका स्क्वायर बराबर होगा दोनों स्क्वायर साइड के स्क्वायर के, तो दोनों तो देखा जाए तो 20 20 स्क्वायर ही हैं, तो ये एक्चुअल में इनसाइड हो गया टू इंटू ट्वेंटी का स्क्वायर, और 20 का स्क्वायर बाहर आएगा तो ये बन जाएगा 20 और अंदर रूट टू बचेगा, तो ये मेरा एक्चुअल में रेडियस आ गया। रेडियस आने से बड़ा इजी हो जाएगा मेरे लिए, क्यों? क्वाड्रेंट का जो फार्मूला होता है वो होता है one by four pi r square, ये सर्कल का वन फोर्थ होता है। स्क्वायर का एरिया का फार्मूला होता है साइड इंटू साइड, तो लीजिए वन बाई फोर पाई की वैल्यू देखिए मुझे दे रखी है थ्री पॉइंट वन फोर तो मैं यहाँ पे थ्री पॉइंट वन फोर यूज करने वाला हूँ। आर मुझे ट्वेंटी रूट टू और ट्वेंटी रूट टू दे रखा है। अब साइड की बात करें तो ट्वेंटी है तो ये हो जाएगा ट्वेंटी इंटू ट्वेंटी। देखिए सिंप्लीफाई करते हैं क्या आएगा। अगर आप नोट करें तो ये नीचे यानी कि फोर वन जा और फोर फाइव जा, क्लियर, और ये root two into root two जो है ना ये आन टू हो जाएगा, यानी कि मैं अगले स्टेप को अगर लिखूं तो अगला स्टेप मेरा बन जाएगा, let me write here, ये बन जाएगा थ्री पॉइंट वन फोर और फाइव और इस ये ट्वेंटी को मल्टीप्लाई कर दूंगा, हंड्रेड आ गया, और यहाँ पे root two into root two करोगे तो टू आएगा। इसका डेसिमल हटाएंगे तो ये बन जाएगा, कितना बन जाएगा अगर आप नोट करोगे तो हंड्रेड, तो इसका डेसिमल हटा दिया तो ये हंड्रेड से हंड्रेड कैंसिल हो गया और ये फोर हंड्रेड है ही। तो थ्री वन फोर का डबल करा तो सिक्स टू एट और इसमें से फोर हंड्रेड मैंने माइनस कर दिया। अगर आपका भी answer two two eight centimetre square आ रहा है then it is बिल्कुल करेक्ट है, absolutely right, this is answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। ओके, फोर्टीन क्वेश्चन करते हैं, बड़ा इजी क्वेश्चन है ये, और डायग्राम दे रखा हमें। कहता है कि भाई हमें सीडेड एरिया निकालना है। अगर ये एरिया निकालना है तो मैं क्या करने वाला हूं, ये बड़े वाला जो सर्कल है ना उसके सेक्टर में से, यानी कि जो मैंने रेड आउटलाइन करा है ये बड़े वाला सर्कल का सेक्टर है, अगर मैं दूसरा सेक्टर माइनस कर दूं तो बात बन जाएगा ये वाला जिसके ऊपर मैंने आउटलाइन करा है ये। तो इसमें तो सीधी सी बात है, जनरली बच्चे पूछते भी नहीं है। सीडेड एरिया जो है वो मैंने लिखा है यहाँ पे बिग सर्कल सेक्टर, यानी कि बड़े वाला जो सर्कल है बिग सर्कल सेक्टर एरिया, उसमें से मैं माइनस करने वाला हूँ स्मॉल सर्कल, छोटे वाले सर्कल का सेक्टर एरिया। देखिए पहले मैं फार्मूला लिख ले रहा हूँ क्योंकि उससे इजी हो जाएगा। ये लीजिए थीटा बाई 360, बड़े वाले की रेडियस मैंने कंसिडर करी है कैपिटल आर, ये हो जाएगा थीटा बाई 360 और pi r small r square. यहाँ पे कैपिटल आर है ना वो मुझे दे रखा है 21, लिख देता हूँ कैपिटल आर यानी कि 21 दे रखा है मुझे। और अगर आप नोट करो स्मॉल are भी गिवन है, ये लीजिए ये दे रखा है 7 सेंटीमीटर। अच्छा देखो मुझे क्या बताना है, मुझे तो सिर्फ ट्रिक्स बतानी है आपको, वो ये है अगर आप ध्यान दो तो ये चीज है ना ये दोनों में प्रेजेंट है, और अगर दोनों में प्रेजेंट है तो इसको मैं कॉमन ले सकता हूं। और ये मैं आपको क्यों सिखा रहा हूं कॉमन लेना, इससे कैलकुलेशन का टाइम बचता है। तो ये बचेगा आर स्क्वायर माइनस में स्मॉल are square, theta तो दे रखा है 30, ये हो जाएगा थीटा अपॉन 360 पाई की वैल्यू रख दी मैंने ट्वेंटी टू बाई सेवन और कैपिटल आर यानी कि ट्वेंटी वन का स्क्वायर माइनस में सेवन का स्क्वायर। अब देखो मुझे यहाँ पाई एक ही बार पुट करना पड़ा, इसलिए मैं कहता हूं कि भाई थोड़े से ये ट्रिक्स होते हैं। चलिए इसको सिंप्लीफाई करते हैं। थ्री जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, थ्री वन जा थ्री टू जा ट्वेल्व आया, फिर टू से करा टू सिक्स जा इलेवन आया, और ये हो गया इलेवन नीचे सिक्स इंटू सेवन। इस ब्रैकेट को करेंगे तो यहाँ पे आइडेंटिटी लग रही है A square minus B square. एक बार प्लस करूंगा और एक बार माइनस, तो यहाँ पे प्लस करूंगा तो 28 आ जाएगा, माइनस करूंगा तो 14 आ जाएगा। सर ऐसा करने का फायदा क्या है? देखिए फायदा ये है कि मेरे जो स्टेप्स थे ना वो बच गए। सेवन वन जा सेवन टू जा, इसको कट करते टू से टू थ्री जा, और ये हो जाएगा 14। तो 14 into two twenty eight, twenty eight को 11 से और नीचे 3 आया, 11 से मल्टीप्लाई किया तो eight three zero eight upon three जो है ये मेरा आंसर आ गया है, यानी कि सीडेड एरिया। तो इस क्वेश्चन में तो मुझे आपको सिर्फ ट्रिक्स बताने थे कि कैसे करते हैं। I hope आपको समझ में आया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, that is fifteenth one. ये क्वाइट इंटरेस्टिंग है। कहते हैं एबीसी से क्वाड्रेंट, क्वाड्रेंट है तो डेफिनेटली ये एंगल 90 डिग्री है, ठीक है। रेडियस 14 है तो हमें ये वाला 14 है और ये भी 14 दे रखा है। Semi circle is drawn with the BC as a diameter. ये जो बीसी है ना इसको डायामीटर कंसीडर करके सेमी सर्कल ड्रॉ किया गया है। तो भैया सीडेड एरिया निकालेंगे ना, तो सीडेड एरिया कैसे निकलेगा? ये जो सेमी सर्कल है जिसके ऊपर मैं आउटलाइन कर रहा हूं, इस सेमी सर्कल में से अगर मैं ये सेगमेंट माइनस कर देता हूं तो मेरे पास सेगमेंट, अ, माइनस करने पे ये बच जाएगा सीडेड एरिया। लेकिन हमारे पास तो भैया बड़े वाला जो सेमी सर्कल है ना उसका रेडियस ही नहीं दे रखा। तो ये जो बीसी है ना ये निकाल लेते हैं पहले। कैसे? In triangle A B C Pythagoras ने क्या कहा था भैया? बाई पाइथागोरस थ्योरम उन्होंने कहा था 90 डिग्री के सामने वाली साइड यानी कि हाइपोटेन्यूज, उसका स्क्वायर एक तरफ यानी कि बीसी का स्क्वायर एक तरफ बराबर होगा 14 बेस प्लस में 14 परपेंडिकुलर। अगर आप देखो बीसी जो है वो आ जाएगा रूट, और ये टू टाइम्स है तो टू टाइम्स है तो इसको एज it is लिख देता हूं। अब ये देखिए 14 की पावर 2 है तो 14 बाहर आ जाएगा, तो ये बचा। आपने नोट करा मैंने 14 को सिंप्लीफाई नहीं किया। This is the diameter, लेकिन हमें तो रेडियस ही है ना, यानी कि अगर मैं इसको आर ले लेता हूं, इसको छोटे वाले को, तो ये रेडियस जो है इसको हाफ करने पे मुझे मिलेगा और वो हाफ करने पे मिल जाएगा सेवन रूट टू। ठीक है, ये हो गया मेरा पहला पार्ट। मैं बड़े वाला जो था ना इसको कैपिटल आर ले लेता हूं, ये जो दे रखा था ना क्वाड्रेंट वाला, ये कैपिटल आर है।
देखिए क्वेश्चन करना क्या है, अब मैं आपको सीधा समझाता हूँ, आपको थोड़ा बहुत आइडिया लग जाएगा कि करने क्या वाला हूँ मैं आपको। क्वेश्चन में पूछा था शेडेड एरिया, तो मैं इस सेमी सर्कल में से सेगमेंट का एरिया माइनस करूँगा, तो लिख देता हूँ शेडेड एरिया जो है वो बड़ा हो जाएगा, यानी कि सेमी सर्कल। तो सेमी सर्कल तो भैया लिखना पड़ेगा, लिख देता हूँ सेमी सर्कल का एरिया और माइनस में सेगमेंट का एरिया, ये सेगमेंट का एरिया कर रहा हूँ और ये सेगमेंट का है, ये सेगमेंट एक्चुअली दूसरा सर्कल है, सेगमेंट एरिया। तो सेमी सर्कल का एरिया तो देखिए मैंने सही इसको छोटा आर लिया है, तो ये हो गया सेमी सर्कल हो गया one by two pi r square, ठीक है। सेगमेंट में बड़ा कहानी है, देखो आप नोट करना, सेगमेंट एक्चुअल में देखा जाए तो इस सर्कल का है, तो मैं क्या करने वाला हूं, सबसे पहले सेक्टर का एरिया माइनस करूँगा, यानी कि ये चीज क्या हो जाएगी, सेक्टर का एरिया, और इस सेक्टर का एरिया में से ट्रायंगल का एरिया मैं माइनस करने वाला हूं, तब मेरा निकलेगा सेगमेंट का एरिया। चलिए ठीक है, तो वन बाई टू पाई की वैल्यू नहीं दे रखी है तो यहाँ पे हम ले लेते हैं आर, ये आया था मेरा seven root two multiply by seven root two, ठीक है। सेक्टर का एरिया देखिए सेक्टर में भैया ये वन बाई टू नाइन्टी दे रखा है, तो ninety divided by three sixty pi r, pi की वैल्यू ये, आर यहाँ पे फोर्टीन होगा, ये लीजिए फोर्टीन आ गया दो बार। ट्रायंगल का एरिया अगर आप नोट करें तो हाफ बेस इंटू हाइट होता है, ये भैया बेस हो गया, ये हाइट हो गया, तो हाफ बेस इंटू हाइट आ गया। चलिए सिंप्लीफाई करते हैं। देखिए इस सेवन को सेवन से कट कर दिया, टू वन जा टू इलेवन जा कट कर दिया। अब ये रूट टू तो रूट टू से टू हो जाएगा, तो इलेवन इंटू फोर्टीन यानी कि भैया वन फिफ्टी फोर आया, ठीक है। इसको सिंप्लीफाई करते हैं, नाइन्टी वन जा नाइन्टी फोर जा, सेवन वन जा सेवन टू जा, ठीक है, टू टू जा टू वन जा टू वन जा टू सेवन जा। अगर आप नोट करो ये भी भैया वन फिफ्टी फोर आया। इसको सिंप्लीफाई करते हैं, टू वन जा टू सेवन जा, ये नाइन्टी एट आया। तो पहले तो इसी को सिंप्लीफाई करते हैं, 154 में से 98 पहले माइनस करते हैं, 14 में से 8 गया 6 बचेगा, ये 14 में से 9 यानी कि 56 बचा, और 56 माइनस करने पे 98 सेंटीमीटर स्क्वायर आया। अगर आपका भी आंसर ये आता है then it is correct. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। अच्छा ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा बच्चे पूछते हैं मुझसे, कहते हैं सर ये बता दो बाकी छोड़ दो। कहते हैं भाई calculate the area of designate design region और कॉमन बिटवीन टू क्वाड्रेंट दे रखे हैं, दोनों क्वाड्रेंट ठीक है।
अब ये बताइए, अगर आप एग्री कर रहे हो, इसको मैं आपको ये कहूँ कि भैया ये मैंने इसके दो टुकड़े कर लिए, एक टुकड़ा ये हो गया और दूसरा टुकड़ा ये हो गया। आपको वापस बताऊँ मैंने क्या करा है, मैंने ये डायग्राम दे रखा था, इस डायग्राम के मैंने इसको थोड़ा पीछे कर दिया, इसको पीछे कर दिया। तो देखिए इसके करने से आपको एक चीज समझ में आई है तो बताना सर क्या, अगर आप नोट करो, यानी कि ये मैंने पोर्शन, ये समझाने के लिए कर रहा हूं मैं आपको, मुझे अगर ये जिस पे मैं एक नंबर लिख रहा हूं और जिस पे मैं दो नंबर लिख रहा हूं, एक्चुअल में ये दो सेगमेंट है और मैं दोनों सेगमेंट का एरिया निकाल के ऐड कर देता हूं। यानी कि इस वाले में से सेगमेंट वन निकलूंगा, ये सेगमेंट वन आ जाएगा, ये सेगमेंट वन है देखिए, और ये वाला जो है ना ये सेगमेंट टू है, ये सेगमेंट टू है। तो इन दोनों सेगमेंट का एरिया अगर मैं ऐड कर दूं तो डिजाइन का एरिया आ जाएगा। हमसे पूछा था ना भाई डिजाइन का एरिया निकालिए, तो एक्चुअल में यहाँ पे जो ये डिजाइन का एरिया है ना, इस डिजाइन का एरिया देखा जाए तो कुछ भी नहीं है, दो सेगमेंट का एरिया है। सेगमेंट कैसे कैसे आपको मैंने अलग करके दिखाए। सेगमेंट का एरिया जो है वो आपको पता ही है, वो होता है भैया थीटा, यानी कि सेक्टर का एरिया। देखिए अब सेक्टर दिखाता हूं आप इसको, मैं अगर बताऊं सेक्टर यहां पे 90 डिग्री है, तो इसका एरिया निकाल लेते हैं जिसके ऊपर मैं अभी आउटलाइन कर रहा हूं, और इस वाला जो है कि मैं जो शेड कर रहा हूं इसका एरिया निकाल दूंगा और उसको डबल कर दूंगा शेडेड एरिया में। तो सेगमेंट का एरिया होता है सेक्टर एरिया, यानी कि सेक्टर का एरिया और उसमें से माइनस करते हैं ट्रायंगल का एरिया, और ट्रायंगल भी राइट एंगल ट्रायंगल है। तो सेक्टर का एरिया तो हमें पता ही है, लिख देता हूं भैया, वो बराबर होता है थीटा बाई 360, यानी कि थर्टी हो गया, और पाई आर स्क्वेयर, तो पाई आर कितना है, आर तो दे रखा है हमें, यानी कि 8, ये लीजिए भैया 8 हो गया। ट्रायंगल का एरिया होता है हाफ बेस इंटू हाइट, तो ये हमारी हाइट है, ये हमारा बेस है, ये लीजिए 8। इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं। जब मैंने इसको सिंप्लीफाई किया तो देखिए 91 जा ये 4 हो गया, 4 1 जा ये 2 हो गया। तो अगर आप नोट करें तो ये बन गया, अगर आप इसको सिंप्लीफाई करने पे इन तीनों को मैं मल्टीप्लाई करता हूँ, एट टू जा सिक्सटीन, सिक्सटीन टू जा थर्टी टू होता है, थ्री टू जा थ्री, यानी कि three five two upon seven. इसको सिंप्लीफाई करते हैं, टू वन जा टू फोर जा, ये आ गया थर्टी टू। अब एक काम करते हैं, अगर मैं एलसीएम ले लेता हूं तो एलसीएम लेने पे मेरा यहाँ पे हो जाएगा थ्री फिफ्टी टू माइनस में एलसीएम तो सेवन आया, सेवन इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे, सेवन टू जा फोर्टीन, वन सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन और वन ट्वेंटी टू। इसको सिंप्लीफाई करके अगर मैं टू से मल्टीप्लाई कर देता हूं तो ये आ जाएगा one twenty eight by seven, यानी कि two fifty six by seven अगर आपका आंसर है then it is right. Okay, so with this our this exercise over. Thank you very much.